तो आज मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरीके से Google Sheets का यूज़ कर कर affiliate marketing कर सकते हैं, कैसे आप महीने के थाउजेंड डॉलर तक अर्न कर सकते हैं। दोस्तों आज के मेथड को मैंने तीन पार्ट्स में डिवाइड किया। तो स्टेप नंबर वन में हम Clickbank या Digistore24 के माध्यम से ये एफिलिएट प्रोडक्ट को चूज़ करेंगे। स्टेप नंबर टू में हम गूगल साइट्स के माध्यम से लैंडिंग पेजेस क्रिएट करेंगे। एंड स्टेप नंबर थ्री के अंदर हम अपने लैंडिंग पेजेस को फ्री की ट्रैफिक सोर्सेज के ऊपर प्रमोट करेंगे। तो पहले हम स्टेप नंबर वन की बात करते हैं। तो स्टेप नंबर वन में हमें एक एफिलिएट प्रोडक्ट को चूज़ करना है। तो एफिलिएट प्रोडक्ट को चूज़ करने के लिए हम यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं Digistore24 का। तो आपको Digistore24 के ऊपर आना है और इसके अंदर लॉगिन कर लेना है। अगर आपका Digistore24 के ऊपर अकाउंट नहीं है तो उस केस में भी आपको टेंशन नहीं लेनी है। सिंपली आपको हमारे चैनल को ऊपर जाना है एंड सर्च में आपको टाइप कर देना है how to create Digistore24 account. आपके सामने मेन वीडियो आ जाएगी, आपको वीडियो को पूरा देखना है और Digistore24 के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना। अकाउंट क्रिएट करने के बाद आपको Digistore24 के होम पेज के ऊपर आना है एंड यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा मार्केट प्लेस का, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने न्यू पेज आ जाएगा एंड दोस्तों आपको यहाँ पर 794 प्रोडक्ट्स मिल जाते हैं जिनको आप प्रमोट कर सकते हैं। एंड आज के वीडियो में आपको बताऊंगा कि आपको किस तरीके से चार प्रोडक्ट्स को एक ही पेज के ऊपर प्रमोट करना है। तो पहले हम यहाँ पर चार प्रोडक्ट चूज करेंगे और उसको एक सिंगल पेज के ऊपर प्रमोट करेंगे। तो प्रोडक्ट को चूज करने के लिए मैं यहाँ पर यूज करने वाला हूँ हेल्थ एंड फिटनेस के नीच का। बेसिकली मैं यहाँ पर हेल्थ एंड फिटनेस की नीच का एग्जाम्पल लेने वाला हूँ एंड उसी की तरह मैं आपको पूरी स्ट्रैटेजी एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो हेल्थ एंड फिटनेस की नीच को फाइंड करने के लिए आपको यहाँ पर आना है, डिजिटल प्रोडक्ट्स इसके ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ से आपको हेल्थ एंड फिटनेस की नीच को फाइंड कर लेना है एंड उसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपके सामने न्यू पेज आएगा एंड यहाँ पर आपको 119 प्रोडक्ट्स मिलेंगे। तो आप यहाँ से किसी भी चार प्रोडक्ट को चूज कर सकते हैं। पर मैं आपको रिकमेंड करूंगा अगर आपको आज की स्ट्रैटेजी को सफल बनाना है तो उस केस में आपको यहाँ पर एक सब नीच को चूज करना है और सब नीच के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर चार प्रोडक्ट को चूज करना है। जैसे कि मैं यहाँ पर सब नीच में एग्जाम्पल लेने वाला हूँ कीटो का, तो मैं यहाँ पर कीटो के चार प्रोडक्ट को चूज करूँगा। जैसे कि पहला प्रोडक्ट हमारा यहाँ पर ये वाला, तो प्रोडक्ट का नेम क्या है, the keto snack cook book. Basically keto का एक प्रोडक्ट है। अगर हम इस प्रोडक्ट को प्रमोट करते हैं तो हमें यहाँ पर पर सेल का सिक्स डॉलर तक का कमीशन मिल जाता है। एंड दूसरे प्रोडक्ट का नाम है the ultimate keto meal plan. ये भी एक कीटो का प्रोडक्ट है। अगर हम इसको प्रमोट करते हैं तो हमें यहाँ पर पर सेल का वन ज़ीरो नाइन डॉलर तक का कमीशन मिल जाता है। एंड तीसरे प्रोडक्ट का नाम है the essential keto cookbook. ये भी एक कीटो की कुकबुक है। अगर हम इसको प्रमोट करते हैं तो हमें यहाँ पर पर सेल का फोर डॉलर तक का कमीशन मिल जाता है। एंड चौथे प्रोडक्ट का नेम है कीटोजेनिक फैट लॉस डाइट। ये भी कीटो का प्रोडक्ट है। अगर हम इसको प्रमोट करते हैं तो हमें यहाँ पर पर सेल का ट्वेल्व डॉलर तक का कमीशन मिल जाता है। जैसे अगर हम यहाँ पर चारों प्रोडक्ट को प्रमोट करते हैं और चारों प्रोडक्ट को सेल करवा देते हैं तो उस केस में हमें यहाँ पर एटलीस्ट one twenty five dollar तक का कमीशन मिल जाता है। मीन्स हम यहाँ पर अगर इन प्रोडक्ट को प्रमोट करेंगे तो हम यहाँ पर चारों को प्रमोट कर कर एक ही बार में एक सौ पच्चीस डॉलर तक कमा सकते हैं। एंड दोस्तों, जैसे कि मैं आपको अपने हर वीडियो के अंदर रिकमेंड करता हूँ, जब भी आप किसी भी प्रोडक्ट को प्रमोट करें तो प्रमोट करने से पहले आपको उस प्रोडक्ट के sales page and effort support page को जरूर चेक करना चाहिए। तो आपको भी इन चारों प्रोडक्ट के sales page and effort support page को जरूर चेक करना है, ताकि आपको पता लग जाए कि चारों प्रोडक्ट्स क्या ऑफर करते हैं। जैसे कि मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ, अल्टीमेट कीटो मील प्लान आपके पर मील प्लान ऑफर करता है। असेंशियल कीटो कुकबुक भी आपको यहाँ पर मील प्लान ऑफर करता है। And ketogenic fat loss diet यहाँ पर आपको कुछ ऐसे प्रोसेस बताता है जिसके माध्यम से आप अपने वेट लॉस कर सकते हैं। तो इससे आपको यहाँ पर यह आइडिया लग जाएगा कि चारों प्रोडक्ट यहाँ पर डिफरेंट है, बेसिक से इनकी नीचे यहाँ पर सेम है पर प्रोडक्ट यहाँ पर डिफरेंट है और डिफरेंट डिफरेंट चीज यहाँ पर ऑफर करते हैं। तो उसी के अकॉर्डिंग हम यहाँ पर अपनी स्ट्रैटेजी बना सकते हैं। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा पहले आपको चारों प्रोडक्ट को एनालाइज करना है, चारों का मतलब समझना है, उसी के बाद ही आपको इनको प्रमोट करना है। एंड प्रमोट करने के लिए आपको यहाँ पर एफर्ट लिंक का ऑप्शन मिलता है, तो आपको यहाँ पर आना है, यहाँ से आपको इनके एफर्ट लिंक को कॉपी कर लेना है और चारों के एफर्ट लिंक को आपको नोट पैड के अंदर सेव कर लेना है। स्टेप नंबर टू में हम अपने प्रोडक्ट के लिए सिंगल पेज वेबसाइट क्रिएट करने वाले। तो सिंगल पेज वेबसाइट क्रिएट करने के लिए हम यहाँ पर यूज करने वाले हैं Google Sheets का। तो सिंपली आपको Google Sheets के ऊपर आना है और इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। अकाउंट क्रिएट करने के बाद आपको इसके होम पेज के ऊपर आना है एंड यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है ब्लैंक स्प्रेडशीट का, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने न्यू पेज आएगा। अब आपको यहाँ पर चार कॉलम क्रिएट करने हैं। तो कॉलम नंबर वन में आपको यहाँ पर लिखना है प्रोडक्ट, जैसे कि मैं यहाँ पर लिख देता हूँ प्रोडक्ट। कॉलम नंबर टू के अंदर आपको यहाँ पर लिखना है डिस्क्रिप्शन, तो यहाँ पर मैं डिस्क्रिप्शन लिख देता हूँ। एंड कॉलम नंबर थ्री में आपको यहाँ पर लिखना है प्राइस, तो यहाँ पर मैं प्राइस लिख देता हूँ, तो यहाँ पर मैंने प्राइस लिख दिया है। एंड कॉलम नंबर फोर में आपको यहाँ पर लिखना है Affiliate Link, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ Affiliate Link.
ओके, नाउ अब आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर अपने प्रोडक्ट्स की डिटेल को फिल करना है। तो प्रोडक्ट के अंदर आपको यहाँ पर अपने प्रोडक्ट नेम को टाइप करना है। तो मैं यहाँ पर जाऊँगा, यहाँ से मैं अपने प्रोडक्ट का नेम कॉपी करूँगा। जैसे कि पहला प्रोडक्ट मेरा क्या है, द कीटो स्नैक कुक बुक, तो इसके नेम को मैंने कॉपी कर लिया है। यहाँ पर आपको आना है, यहाँ पर आपको इसके नेम को कॉपी एंड पेस्ट करना है एंड अच्छे से आपको इसको एडजस्ट कर देना है। अब आपको यहाँ पर अपने प्रोडक्ट का डिस्क्रिप्शन डालना है। डिस्क्रिप्शन क्रिएट करने के लिए आप यहाँ पर यूज कर सकते हैं चैट जीपीटी का। चैट जीपीटी के अकॉर्डिंग आपको अपने प्रोडक्ट के लिए डिस्क्रिप्शन क्रिएट करना है। जैसे कि ऑलरेडी मैंने यहाँ पर डिस्क्रिप्शन क्रिएट कर रखा है, तो यहाँ से मैं इसको कॉपी करूँगा एंड इसको मैं यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर दूंगा एंड इसको मैं यहाँ पर कुछ इस तरीके से एडजस्ट कर दूंगा। अब आपको यहाँ पर अपने प्रोडक्ट का प्राइस डालना है, तो मैं यहाँ पर जाऊँगा, यहाँ से मैं अपने प्रोडक्ट की प्राइस को कॉपी करूँगा। तो यहाँ से मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ एंड इसको मैं यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर दूंगा। अब मैं यहाँ पर अपना एफर्ट लिंक ऐड करने वाला हूँ, तो यहाँ से मैं एफर्ट लिंक को कॉपी करूँगा एंड इसको मैं यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर दूंगा। ठीक है, इसी प्रकार से मैं यहाँ पर अपने दूसरे प्रोडक्ट की डिटेल को फिल करने वाला हूँ। अगेन मैं यहाँ पर आऊँगा, यहाँ से मैं अपने सेकंड प्रोडक्ट के नेम को कॉपी कर लेता हूँ। तो नेम क्या है इसका, कीटो मील प्लान। तो यहाँ से मैं इसको कॉपी कर लूँगा, इसको मैं यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर दूँगा। यहाँ से मैं इसका डिस्क्रिप्शन कॉपी कर लेता हूँ, इसको मैं यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर दूँगा। यहाँ पर मुझे प्रोडक्ट का प्राइस डालना है, तो मैं यहाँ पर जाऊँगा, इसके प्राइस को कॉपी कर लूँगा एंड इसको मैं यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर दूँगा। यहाँ पर मैं इसके एफर्ट लिंक को कॉपी कर लेता हूँ एंड इसको मैं यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर देता हूँ। इसी प्रकार से हम यहाँ पर अपने थर्ड प्रोडक्ट की डिटेल फिल करेंगे। तो यहाँ से मैं इसके नेम को कॉपी कर लेता हूँ, इसको मैं यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर दूँगा। यहाँ से हम इसके डिस्क्रिप्शन को कॉपी कर लेंगे, इसको हम यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर देंगे। मैं आपको यहाँ पर सभी चीज़ें डिटेल में बता रहा हूँ, इसे थोड़ा टाइम लग रहा है, तो सब्र आपको यहाँ पर रखना है ताकि आप चीज़ों को अच्छे से समझ पाएँ। तो यहाँ से मैंने इसके प्राइस को कॉपी कर लिया है, इसको मैं यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर दूंगा एंड यहाँ पर मैं अपने एफर्ट लिंक को कॉपी एंड पेस्ट कर दूंगा। सेम इसी तरीके से मैं यहाँ पर अपने चौथे प्रोडक्ट की डिटेल भी फिल करने वाला हूँ। तो यहाँ से मैं इसके नेम को कॉपी कर लेता हूँ, इसको हम यहाँ कॉपी एंड पेस्ट कर देंगे। यहाँ पर हम इसके डिस्क्रिप्शन को कॉपी एंड पेस्ट कर देंगे। ओके, यहाँ इसके मैं प्राइस को कॉपी एंड पेस्ट करने वाला हूँ। तो प्राइस इसका एटीन डॉलर है, तो यहाँ से मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ एंड यहाँ पर मैं कॉपी एंड पेस्ट कर देता हूँ एंड यहाँ पर मैं अपने एफर्ट लिंक को कॉपी करूँगा एंड इसको भी मैं यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर दूंगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर मैंने अपने प्रोडक्ट की डिटेल को फिल कर दिया है। इतना काम करने के बाद आपको यहाँ पर आना है, शेयर इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ से आपको अपनी स्प्रेडशीट को शेयर कर लेना है, देन कॉपी लिंक इसके ऊपर क्लिक कर लेना है और यहाँ पर आपका स्प्रेडशीट का काम समाप्त हो जाएगा। अब हम यहाँ पर अपनी सिंगल पेज वेबसाइट क्रिएट करने वाले हैं। तो सिंगल पेज वेबसाइट क्रिएट करने के लिए हम यहाँ पर इस वेबसाइट का यूज़ करने वाले हैं। तो वेबसाइट का नाम क्या है, Spreadsimple. तो सिंपली आपको इस वेबसाइट के ऊपर आना है, इसके ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। अकाउंट क्रिएट करने के बाद आपको यहाँ पर आना है एंड यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है न्यू वेबसाइट का, तो आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने न्यू पेज आएगा एंड यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा फ्रॉम योर गूगल शीट का, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ पर आपको अपनी स्प्रेडशीट के लिंक को कॉपी एंड पेस्ट कर देना है, देन कंटिन्यू इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसा आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपकी वेबसाइट यहाँ पर क्रिएट होनी स्टार्ट हो जाएगी। कुछ ही मिनटों का प्रोसेस यहाँ पर कंप्लीट होगा और आपकी सिंगल पेज की वेबसाइट यहाँ पर रेडी हो जाएगी। अब आपको अपनी वेबसाइट को कस्टमाइज कर लेना है। तो कस्टमाइज करने के लिए आपको यहाँ पर आना है एंड पहले आपको यहाँ पर यह चेक करना है कि आपकी वेबसाइट के अंदर कौन-कौन से एलिमेंट मिसिंग है। जैसे कि हमने यहाँ पर अपना प्रोडक्ट नेम दिया है तो मेरे प्रोडक्ट के नेम यहाँ पर फैच हो रहे हैं। उसके बाद हमने यहाँ पर अपने प्रोडक्ट का डिस्क्रिप्शन दिया है तो वो भी यहाँ पर फैच हो रहा है। उसके बाद हमने यहाँ पर अपने प्रोडक्ट के प्राइस को डाला है तो वो भी यहाँ पर फैच हो रहा है। परंतु हमारा एफर्ट लिंक यहाँ पर फैच नहीं हो रहा है तो उसको हम यहाँ पर फैच करवाएंगे। तो एफर्ट लिंक को फैच करवाने के लिए आपको यहाँ पर आना है एंड यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है बाई का, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पर आना है एंड बाई की जगह आपको यहाँ पर कुछ भी लिख देना है। जैसे कि मैं यहाँ पर लिख देता हूँ चेक नाउ, इस प्रकार से मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। जो भी आपको यहाँ पर अपना कॉल टू एक्शन देना है उसको आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। तो यहाँ पर मैंने टाइप कर दिया चेक नाउ। उसके बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा लिंक फॉर रीडायरेक्ट का, तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ पर आपको चूज कर लेना है कि आप यहाँ पर किसको रीडायरेक्ट करना चाहते हैं। जैसे कि हम यहाँ पर आप बंदों को एफर्ट लिंक के ऊपर रीडायरेक्ट करवाना चाहते हैं तो हम यहाँ पर एफर्ट लिंक इसको चूज कर लेंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा यहाँ पर कॉल टू एक्शन भी आ चुका है, मीन्स हमारा यहाँ पर एफर्ट लिंक भी आ चुका है। तो इस प्रकार से हमने यहाँ पर अपनी वेबसाइट को फैच कर लिया है। अगर आप इसके कलर को चेंज करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर कलर का ऑप्शन मिलता है, तो जो भी कलर आप यहाँ पर रखना चाहते हैं उसको आप यहाँ पर चूज कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर रेड रख लेता हूँ तो यहाँ पर हमारा चेक नाउ का बटन रेड हो जाएगा। उसी प्रकार से आपको जैसा भी यहाँ पर कस्टमाइजेशन करना है उसको आप यहाँ पर कर सकते हैं। ओके, उसके बाद मुझे यहाँ पर ये लाइन नहीं चाहिए तो इसको मैं यहाँ पर रिमूव करने वाला हूँ। जैसे कि यहाँ पर हमारा आपको सर्च बटन दिखाई दे रहा होगा तो इसको मुझे रिमूव करना है, तो मैं यहाँ पर आऊँगा अनेबल सर्च, इसको डिसेबल कर दूंगा। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने इसको डिसेबल कर दिया है। उसके बाद मुझे यहाँ पर थोड़ा कंटेंट चेंज करना है, जैसे कि मुझे यहाँ पर अपना जो इसका टेक्स्ट था वो चेंज करना है, तो मैं यहाँ पर जाऊँगा एंड यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा डिज़ाइन का, तो आपको इसके ऊपर आ जाना है। ओके, अब इसके बाद आपको यहाँ पर आना है होम पेज इंट्रो पर, इस पर क्लिक करना है एंड यहाँ पर आपको अपने पेज का टाइटल दे देना है। जैसे कि ऑलरेडी मैंने यहाँ पर टाइटल बना रखा है, तो यहाँ से मैं टाइटल को कॉपी कर लेता हूँ एंड इसको मैं यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर देता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पर आना है एंड यहाँ से आपको अपना डिस्क्रिप्शन चेंज करना है। तो यहाँ पर मैंने ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन बना रखा है, तो यहाँ से मैं अपने डिस्क्रिप्शन को कॉपी कर लेता हूँ एंड इसको मैं यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट कर देता हूँ। अगर आपको इसके बैकग्राउंड को चेंज करना है तो आपको यहाँ पर बैकग्राउंड को भी ऑप्शन मिलता है, तो इसके माध्यम से आप यहाँ पर अपने बैकग्राउंड को चेंज कर सकते हैं। तो जो भी बैकग्राउंड आपको यहाँ पर अपलोड करना है उसको आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। जैसे ऑलरेडी मैंने एक बैकग्राउंड बना रखा है, तो यहाँ से मैं अपने बैकग्राउंड को ओपन कर लेता हूँ एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरा बैकग्राउंड भी यहाँ पर चेंज हो गया है। उसके बाद मुझे यहाँ पर एक टेक्स्ट ऐड करना है, लाइक मुझे यहाँ पर ऐड करना है रिकमेंडेड प्रोडक्ट, इस प्रकार से मुझे यहाँ पर टेक्स्ट ऐड करना है। तो टेक्स्ट ऐड करने के लिए आपको यहाँ पर आना है होम पेज कंटेंट, इसके ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ पर आपको जो भी लाइन ऐड करनी है उसको आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। जैसे कि मुझे यहाँ पर लिखना है रिकमेंडेड प्रोडक्ट्स, ठीक है। तो इस प्रकार से मैंने यहाँ पर लिख दिया है, इसको मैं बोल्ड कर देता हूँ, थोड़ा सा मैं इस पर कॉपी करता हूँ, ठीक है। तो इसको मुझे थोड़ा सा कस्टमाइज़ कर लेना है ताकि थोड़ा बड़ा और प्रोफेशनल लगे। तो इसको मैं कॉपी करूँगा, इसको मैं बोल्ड कर दूँगा, ठीक है। ओके ओके, तो मैंने यहाँ पर इसको बोल्ड कर दिया है, ठीक है। इसको हम सेव कर देंगे। तो इस प्रकार से मैंने यहाँ पर क्या कर दिया है, यहाँ पर मैंने अपना पूरा सिंपल सा लैंडिंग पेज बना लिया, मैंने सिंगल पेज वेबसाइट बना ली। अब आपको अपनी वेबसाइट को कैसे पब्लिश करना है वो मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। तो वेबसाइट को पब्लिश करने के लिए आपको यहाँ पर आना है, पहले आपको यहाँ पर अपना डोमेन नेम चेंज करना है। जैसे कि मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कीटो प्लान्स, इस प्रकार से मैंने इसका डोमेन नेम रख दिया है। अब मैं सेव इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा। सेव के ऊपर क्लिक करने के बाद आपका डोमेन नेम भी यहाँ पर चेंज हो चुका है। अब आपको करना है सिंपली यहाँ से आपको अपनी वेबसाइट को पब्लिश कर लेना है। सिंपली आपको इसके ऊपर आना है, पब्लिश इसके ऊपर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर आपको आपकी वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, सिंपली आपको उसको कॉपी कर लेना है। अब हम चेक करेंगे गूगल के ऊपर हमारी वेबसाइट कैसे दिखाई देगी। तो मैं इसको यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट करता हूँ एंड यहाँ से मैं अपनी वेबसाइट को ओपन कर लेता हूँ एंड you can see हमारी वेबसाइट कुछ इस प्रकार से हमारे कस्टमर्स को दिखाई देगी। इस प्रकार से उनको हमारी वेबसाइट दिखाई देगी। बंदा इसके ऊपर आएगा, वेबसाइट का नेम पड़ेगा, यहाँ पर वो समझेगा कि इस वेबसाइट के माध्यम से वो क्या ऑफर हो रहा है। यहाँ पर हमने कुछ रिकमेंडेड प्रोडक्ट दे दी है, बंदा यहाँ पर प्रोडक्ट का नेम पढ़ेगा, डिस्क्रिप्शन पढ़ेगा, प्राइस पढ़ेगा। चेक now के ऊपर जैसे क्लिक करेगा वो सीधा सेल्स पेज के ऊपर जाएगा, प्रोडक्ट वहाँ से परचेस करेगा और आप यहाँ पर मनी मेक कर पाएंगे। अब बात करते हैं ट्रैफिक की। मीन्स आप किस तरीके से अपनी सिंगल पेज वेबसाइट के ऊपर ट्रैफिक ड्राइव कर सकते हैं। तो ट्रैफिक ड्राइव करने के लिए आप हमारी प्लेलिस्ट को फॉलो कर सकते हैं।
आपको free traffic for affiliate marketing की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, जिसके अंदर आपको 200 से भी ज़्यादा ट्रैफिक सोर्स मिल जाएंगे। अगर आप इन ट्रैफिक सोर्सेज के ऊपर अपनी वेबसाइट को प्रमोट करेंगे तो डेफिनेटली आप बहुत सारा फ्री का ट्रैफिक प्राप्त कर पाएंगे। तो सिंपली आपको हमारी प्लेलिस्ट को फॉलो कर लेना। उसके अलावा मैं आपको यहाँ पर तीन ट्रैफिक सोर्स बताऊंगा जिसके ऊपर आज से ही काम करना स्टार्ट कर सकते हैं। तो हमारी पहली वेबसाइट का नाम है फेसबुक। फेसबुक एक बहुत ही पावरफुल सोशल मीडिया की साइट है। अगर आप फेसबुक के ऊपर अच्छे से वर्क करते हैं तो यहाँ से भी आप बहुत सारा ऑर्गेनिक ट्रैफिक ड्राइव कर सकते हैं। तो फेसबुक के ऊपर वर्क करने के लिए मैं आपको यहाँ पर दो मेथड एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो पहला मेथड आता है पेज क्रिएशन का। तो सिंपली आपको फेसबुक के ऊपर आना है एंड यहाँ पर आपको अपनी कैटेगरी के अकॉर्डिंग पेज क्रिएट कर लेना है। अब आपको अपने पेज को ग्रो करना है, पेज के अंदर अच्छे अच्छे कंटेंट को शेयर करना है। अगर आप अपने पेज को ग्रो करेंगे और अपने पेज की रीच को इंक्रीज करेंगे तो डेफिनेटली आपके पेज के ऊपर बहुत सारे विजिटर्स आएंगे। अब आपको अपने पेज के अंदर अपनी वेबसाइट को प्रमोट करना है और उसके माध्यम से आपको अपने विजिटर्स को अपनी वेबसाइट के ऊपर ले जाना है। एंड दूसरा तरीका आता है पेज ज्वाइनिंग का। तो सिंपली आपको सर्च के ऊपर आना है एंड यहाँ पर आपको अपने नीच के अकॉर्डिंग पेजेस फाइंड करना है, इन पेजेस को ज्वाइन करना है। आप यहाँ पर ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं। पेजेस से ग्रुप ज्वाइन करने के बाद आपको इन पेजेस के अंदर वैल्यू प्रोवाइड करना है, अच्छे अच्छे कंटेंट शेयर करना है, अथॉरिटी बिल्ड करना है। जैसे ही आप यहाँ पर अपनी अथॉरिटी बिल्ड कर लेंगे उसके बाद आपको यहाँ पर अपनी वेबसाइट को प्रमोट करना है और इसके माध्यम से भी आप अपनी वेबसाइट के ऊपर ट्रैफिक ड्राइव कर सकते हैं और सेल्स निकलवा सकते हैं। दूसरी वेबसाइट का नाम है minds dot com. Minds dot com भी एक पावरफुल सोशल मीडिया की साइट है। इसके ऊपर भी आप अपने कंटेंट को शेयर कर सकते हैं और इसके माध्यम से आप यहाँ पर बहुत सारा ऑर्गेनिक ट्रैफिक ड्राइव कर सकते हैं। तो माइंड्स डॉट कॉम के ऊपर वर्क करने के लिए सबसे पहले आपको माइंड्स डॉट कॉम के ऊपर अपना अकाउंट क्रिएट करना है। अकाउंट क्रिएट करने के बाद आपको इसके होम पेज के ऊपर आना है एंड यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा स्पीक योर माइंड का। तो आपको यहाँ पर अपना कंटेंट शेयर करना है, कॉल टू एक्शन देना है, लैंडिंग पेज का लिंक लगाना है, चार से लेकर पाँच हैशटैग लगा देना है, प्रोडक्ट की इमेज को लगाना है, पोस्ट इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इस प्रकार से आप यहाँ पर अपने प्रोडक्ट को प्रमोट कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर ब्लॉगिंग के माध्यम से अपने प्रोडक्ट को प्रमोट करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर ब्लॉग बनाने का ऑप्शन भी मिलता है। तो सिंपली आपको यहाँ पर आना है, क्रिएट ब्लॉग इसके ऊपर क्लिक करना है। अब आपको चैट जीपीटी के माध्यम से अपना कंटेंट क्रिएट कर लेना है, मीन्स आपको अपना आर्टिकल क्रिएट कर लेना है, टाइटल यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट करना है, आर्टिकल की बॉडी को यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट करना है, कॉल टू एक्शन देना है, वेबसाइट का लिंक ऐड कर देना है, कैनवा के माध्यम से इमेज क्रिएट करना है जिसको आपको बैनर के अंदर अपलोड कर देना है, टेक्स्ट देना है, मेटा डिस्क्रिप्शन देना है, देन पब्लिश इसके ऊपर क्लिक कर देना है।
आपको यहाँ पर ग्रुप के ऑप्शन मिलते हैं, जिसके माध्यम से आप यहाँ पर अपना ग्रुप भी बना सकते हैं। इस प्रकार से आप फेसबुक के ऊपर अपना ग्रुप बना सकते हो। सेम इसी तरीके से आप यहाँ पर अपना ग्रुप बना लेना है, ग्रुप को ग्रो करना है और ट्रैफिक को आपको यहाँ से निकाल लेना है। नहीं तो आप यहाँ पर दूसरे बंदों के ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर वैल्यू प्रोवाइड कर सकते हैं और इसके माध्यम से भी आप यहाँ पर ट्रैफिक ड्राइव कर सकते हैं। तीसरे ट्रैफिक सोर्स का नाम है मीवी डॉट कॉम। ये भी एक बहुत ही पावरफुल सोशल मीडिया की साइट है। इसके ऊपर भी आप अपना कंटेंट शेयर कर सकते हैं और इसके माध्यम से आप यहाँ पर ट्रैफिक ड्राइव कर सकते हैं। मीवी भी आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन देता है कंटेंट शेयर करने का। तो पहला, आप यहाँ पर सीधा ही कंटेंट शेयर कर सकते हैं। आपको यहाँ पर आना है, कंटेंट क्रिएट करना है, कॉपी एंड पेस्ट करना है, कॉल टू एक्शन देना है, लैंडिंग पेज का लिंक देना है, इमेज ऐड कर देना है, देन पोस्ट इसके ऊपर क्लिक कर देना है। नहीं तो आप यहाँ पर अपना ग्रुप बना सकते हैं, पेजेस बना सकते हैं। नहीं तो आप यहाँ पर अन्य बंदों के ग्रुप्स पर पेजेस को ज्वाइन कर सकते हैं, वैल्यू प्रोवाइड कर सकते हैं एंड वहाँ से भी आप बहुत सारा ऑर्गेनिक ट्रैफिक ड्राइव कर सकते हैं। तीनों ट्रैफिक सोर्स के ऊपर ऑलरेडी मैंने वीडियो बना रखी है जो आपको हमारे प्लेलिस्ट के ऊपर मिल जाएगी। सिंपली आपको हमारे प्लेलिस्ट को चेकआउट कर लेना है और आपको यहाँ पर इन तीनों ट्रैफिक सोर्स की डिटेल ट्यूटोरियल को देख लेना है कि कैसे आपको यहाँ पर कंटेंट शेयर करना है। सब कुछ मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। ओनली आपको हमारे प्लेलिस्ट को फॉलो करना है, वीडियोस को देखना है और आपको अपना प्रमोशन करना स्टार्ट कर देना है। आई होप आपको आज का मेथड समझ आया होगा, कैसे इसको अप्लाई करना है वो भी आपको समझ में आया होगा। अगर आपको आज का मेथड समझ आया है, अप्लाई करना भी समझ आया है, तो प्लीज़ चैनल को शेयर और सब्सक्राइब करें एंड कम से कम इस वीडियो के ऊपर हंड्रेड लाइक्स लेके आएँ ताकि इसी टाइप का ऑसम कंटेंट हम आपसे शेयर कर पाएँ।